नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे धमाकेदार टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जिससे कि आपके ढेर सारे पैसों की बचत होगी, घंटों के काम मिनटों में होंगे और आपका फ्री में घर भी ऑर्गेनाइज रहेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे हमारी पहली टिप है माचिस के लिए। देखिए, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारी माचिस कहीं गुम हो जाती, मिलती नहीं है, या फिर हम भूल जाते हैं, बारिश के मौसम में इसमें नमी आ जाती है, चलती भी नहीं है ठीक से, या फिर गीले हाथ लगने की वजह से भी दिक्कत होती है। तो इस तरीके से प्रॉब्लम अगर आपको कभी भी आई है तो आज के बाद बिल्कुल भी नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पे हम एक पुरानी चीज़ से बिल्कुल हमारा ये झंझट ही खत्म होने वाला है। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, माचिस की जो भी तिलिया है इस तरीके से निकालनी है। दो तीन माचिस की तिलिया भी आप एक ही जगह पे रख पाओगे। और साथ ही में देखिए इसमें क्या है, जो आपका माचिस है उसको इस तरीके से आपको कट करना है। इसकी दोनों साइड इस तरीके से काट लीजिए। उसके बाद इस तरीके का कोई भी आपके पास अगर जार है प्लास्टिक का, कांच का, तो उसके अंदर ये सारी माचिस की तिलियां डाल दीजिए। और माचिस का जो एक्स्ट्रा हिस्सा था वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। और यहाँ पे हमें डबल टेप या फिर ग्लू लेना है और इसके ऊपर माचिस का साइड वाला हिस्सा लगाना है। तो देखिए इस तरीके से आपकी जो ये सारी माचिस की तिलियां है नमी से दूर रहेगी, साथ ही में घर ऑर्गेनाइज रहेगा। माचिस की डिब्बी आपको ढूंढने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ट्रिक पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है कांच के जार के लिए या फिर किसी भी कांच की चीज़ के लिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कहीं हमें इसे लेके जाना हो तो टूटने का डर रहता है या फिर लीक होने का डर रहता है, तो हम इसको बहुत ज़्यादा कपड़े में लपेट के पॉलीथीन में डाल के इस तरीके से लेके जाते हैं। पर क्या होता है फिर भी कभी-कभी ये टूट जाती है या फिर लीक हो जाती है। तो इसके लिए अलग से कुछ ऑर्गेनाइजर खरीदने का सोच रहे हो तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। टिफिन में भी अगर कुछ दो बॉटल आपको साथ में देनी है तो इस तरीके से आप सेफली इसे दे सकते हो। यहाँ पे हमें कोई भी कपड़े का बैग या फिर इस तरीके से प्लास्टिक का बैग लेना है, उसके अंदर आप पहला जार कोई भी आप रख सकते हो। स्टील के जार को भी इस तरीके से आप लेके जा सकते हो, जिससे कि वो लीक भी नहीं करेगा, कम जगह में आप इसे रख पाओगे। तो देखिए यहाँ पे जो पॉलिथीन ली है, जो भी आप बैग ले रहे हो इसको इस तरीके से ट्विस्ट करना है, खुला हुआ हिस्सा ऊपर की तरफ लेना है। देख सकते हो अलग से इसमें स्पेस बन गया है, मतलब दो पॉलीथीन लेने की जरूरत भी नहीं है और दो जो भी जार है एक दूसरे को टकराने का भी डर नहीं है। तो देखिए इस तरीके से आप इसे बंद करोगे ना तो बीच में आपको मैं दिखाती हूँ कैसे बहुत ही बढ़िया प्रोटेक्शन बनता है, जिससे कि ये एक दूसरे को टच नहीं होगी। देख सकते हो पॉलीथीन की एक गांठ सी बनी है यहाँ पे, जो कि एक दूसरे को अलग रखती है, लीक भी नहीं होगा और कोई दिक्कत भी नहीं होगी। जरूर ट्राई कीजिए। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुंचा मुझे पता चल सके। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है, देखिए जब भी हम पापड़ या फिर ऐसी कोई भी चीज़ बनाते हैं जो कि हमें साल भर के लिए स्टोर करके रखनी होती है, तो उसके लिए हमें चाहिए होता है एयर टाइट कंटेनर, जो कि हर बार हम एयर टाइट बड़ा सा कंटेनर लेके आ नहीं सकते या फिर हर कोई कंटेनर एयर टाइट नहीं हो सकता जो कि बहुत ज़्यादा महंगा होता है। तो घर में जो नॉर्मल कंटेनर होते हैं ना, उसी को एयर टाइट बनाने के लिए बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, जिससे कि आप साल भर के लिए जो भी स्टोर करना चाहते हो वो बहुत ही आराम से रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि इसमें मेहनत भी लगती है, घर पे हम ये सब चीज़ें बनाते हैं या फिर जैसे हम कोई भी चीज़ बनाते हैं उसे साल भर यूज़ करना चाहते हैं तो हम नहीं चाहेंगे कि बीच में ख़राब हो जाए, तो इसके लिए हम आप यहाँ पे पेपर यूज़ करेंगे। तो देखिए कई लोग ना यहाँ पे पॉलीथीन कैरी बैग यूज़ करते हैं, वो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। पेपर, साफ पेपर ले लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस पेपर का यूज़ किया, आप न्यूज़पेपर का भी यूज़ कर सकते हो, बस वो साफ होना चाहिए। ढक्कन लगाने से पहले इसे लगा लीजिए और ढक्कन लगा लीजिए तो आप देखोगे ये एयर टाइट कंटेनर की तरह काम करेगा। साथ ही में अगर थोड़ी बहुत नमी भी आती है तो पेपर पूरा सोख लेगा, दो तीन महीने में आप इसे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है शिमला मिर्च के लिए या फिर बैंगन की सब्जी के लिए या इस तरीके के मिर्च के लिए। तो देखिए कई बार ऐसा होता है ना, कोई कोई सब्जी ऐसी होती है जो कि हम कम तरी वाली बनाना चाहते हैं पर जल्दी ही पानी डाल देते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, एक तो सब्जी का टेस्ट चला जाता है, पकने में भी टाइम लगता है। अगर आपको कोई भी टेस्टी सब्जी बनानी है और जल्दी भी बनानी तो ये ट्रिक ज़रूर फॉलो कीजिए। तो हमेशा हमें क्या करना है, ये जो मिर्च होती है ना, इसे हमें पहले कोई भी सब्जी हो इसे हमें इस तरीके से ऑयल में हल्का सा शालो फ्राई करना है और ढक के रखना है, जिससे कि इसमें भाप बनेगी। बिना पानी के बहुत ही जल्दी ये सब्जी सॉफ्ट हो जाएगी, हल्की सी पक जाएगी। तो इसके बाद देखिए इस तरीके से हमें शालो फ्राई इसके थोड़ा करने के बाद, इसके बाद इसमें जो भी आपको मसाला डालना है एक्स्ट्रा का या फिर जो पानी डालना है वो आप डाल सकते हो, जिससे कि आपकी टेस्टी सब्जी बनेगी कम टाइम में। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही कमाल की ट्रिक है। ज़्यादातर जो कम तरी वाली सब्जियां होती है ना उसके लिए बहुत ज़्यादा काम आती है। इससे हमारे गैस की और हमारे टाइम की भी बचत होगी। साथ ही में सुबह सुबह हमारे इतने सारे काम रहते हैं, टिफिन बनाना होता है, तो उसमें आपकी सब्जी भी जल्दी बन जाएगी और आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। और हाँ, चैनल पे नए आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे यूजफुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है प्याज के लिए बिना चाकू के प्याज को सबसे बारीक कट करने का आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगी और साथ ही में हमारे आंखों में भी पानी नहीं आएगा। और कुछ ऐसी रेसिपीज़ होती है, बिरयानी होती है जिसमें हमें बहुत ज़्यादा बारीक प्याज चाहिए होता है, जो कि हमें कट करने में बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है क्योंकि प्रैक्टिस नहीं होती है या फिर हाथ कट कर होने का भी डर रहता है। साथ ही में देखिए कभी कभी ऐसी कुछ सब्जियाँ होती है जिसमें हमें ग्रेवी चाहिए होती है प्याज की और लाइट चली जाती है। अब मिक्सर जार के बिना तो ये काम हो नहीं सकता, तो इसके लिए ये ट्रिक आपको बहुत काम आएगी। तो यहाँ पे देखिए आंखों में पानी ना आए इसलिए मैंने यहाँ पे पानी लिया है थोड़ा सा और इसके अंदर प्याज को आधा कट करके डालना है। कुछ ही सेकंड के लिए इस तरीके से अगर आप डालोगे तो जो प्याज में द्रव होता है, जो हमारे आंखों में पानी लाता है, वो पूरा का पूरा खत्म हो जाता है। तो इस तरीके से हमें इसे पानी में रखने के बाद निकालना है। और यहाँ पे हमें चाहिए पिलर, चाकू का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। देखिए पिलर को इस तरीके से लेके आधा कटा हुआ प्याज आप इस तरीके से पकड़ोगे और इसे खींचते जाओगे तो आप देखोगे बहुत ही बढ़िया बारीक एक ही जैसा प्याज कट हो जाएगा। सबसे बड़ी बात, बिना प्रैक्टिस के हम इस तरीके से ये बहुत ही प्याज को बारीक कट कर सकते हैं। अगर आप चाकू से भी प्रैक्टिस भी करोगे ना, इतना बारीक प्याज नहीं कट कर पाओगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से ये कट हो रहा है, बहुत ही फास्ट होता है। यहाँ पे मैं आपको स्लो प्रोसेस ये दिखा रही हूँ ताकि आपको पूरा डिटेल में ये समझ आए और कोई भी दिक्कत ना हो। तो देख सकते हो एक जैसा प्याज बिल्कुल कट हो जाता है और फटाफट से हो जाता है, आंखों में पानी भी नहीं आएगा और बिना प्रैक्टिस के आप एक जैसा महीन प्याज को कट कर पाओगे। ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही कमाल की ट्रिक है। इस तरीके से अगर आपको ग्रेवी भी बनानी ना प्याज की तो आप इसे ऑयल में अच्छे से शालो फ्राई करोगे, ढक के रखोगे तो बिल्कुल गल जाएगा, जिससे कि आपकी ग्रेवी भी तैयार हो जाएगी बिना मिक्सी के। या फिर आपको किसी रेसिपीज़ में चाहिए, बिरयानी के लिए चाहिए तो इसके लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। देख सकते हो कितना बारीक कट हो रहा है और वो भी बिना चाकू के। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही आसान है। अगर आप चाकू से करने जाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस लगेगी, पर देख सकते हो बिना प्रैक्टिस के इस तरीके से प्याज को कट करने का बहुत ही आसान तरीका है। और कई बार ऐसा होता है ना, हमें अलग अलग इसके शेप चाहिए होते हैं, प्याज के अलग अलग कटिंग चाहिए होती है तो उसके लिए अगर आप जो वेफर्स बनाने की छोटी सी मशीन होती है, छोटा सा जो बर्तन होता है, वो अगर आपके घर में है तो उससे आप प्याज को ना अलग अलग डिज़ाइन में कट भी कर सकते हो। और अगर इस तरीके से पिलर से करना चाहते हो, जो कि बहुत ही आसानी से मार्केट में पिलर मिल भी जाता है और हमारे घर में अवेलेबल भी होता है, जो अलग अलग डिज़ाइन के पिलर होते हैं ना, उससे भी आप ये कर पाओगे बहुत ही आसानी से। और इससे हमारा प्याज का छोटा सा छोटा भी हिस्सा हम बारीक इस तरीके से कट कर सकते हैं, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है। बिल्कुल आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही टाइम सेविंग टिप है। और ये है पिलर का कमाल। आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी वो वीडियो लेके आऊँ। अगर आप चाकू से प्याज कट करने जाओगे ना तो आपको एक प्याज कट करने में ही, इतना बारीक प्याज कट करने में 10 मिनट तो लग ही जाएंगे। और यहाँ पे मैंने एक प्याज को एक ही मिनट में इतना अच्छे से बारीक कट किया है, वो भी एक जैसा। तो यहाँ पे मैंने ढेर सारे प्याज को इस तरीके से कट कर लिया है, जो कि मैं बिरयानी के लिए यूज़ करने वाली हूँ। हम सभी को पता है बाकी सब्जी में तो थोड़ा बहुत प्याज बड़ा रह जाए कोई दिक्कत नहीं, पर बिरयानी के लिए अगर मेहमान आने वाले हो तो इतना फाइन प्याज ही हमें चाहिए होता है, जो कि हम कट भी करते हैं पर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। पर आज के बाद आपको इस तरीके से प्याज कट करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। और हाँ, आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू.